नमस्कार बच्चों एक बार फिर स्वागत है आप सभी का बढ़के गुरुजी के इस आनलाइन सेशन में जैसा कि हम आपको यूपी पॉली टेक्निक के मौडल पेपर सॉल्व करवा रहे हैं तो पहले पार्ट में हमने और आपने मिलकर सॉल्व के थे 25 कुशन जिन बच्चो क्या रहा है कि किरन किसी दूरी को 80 किलो मीटर प्रति घंटा की चाल से तै करती है और वापस उसी बिंदु पर 20 किलो मीटर प्रति घंटा की चाल से चल कर आती है तो किरन की आउसत चाल संपूर यात्रा के दोरान क्या होगी बच्चों जैसा कि आपको पता होगा कि अगर आपने हमारी वीडियो देखी होगी average की ठीक है उसमें मैंने इसका formula बताया हुआ है मैंने बताया है कि अगर कोई वेक्ती x चाल से किसी गंत पर जाता है नहीं आज ये a से वो b पर जा रहा है ठीक है तब इसकी चाल है x km प्रतिगंटे ठीक है speed चाल को किसमें बोलते हैं और जब वापस आ रहा है तो उसकी speed है यह जाने की speed है और वापस आने की speed इसकी है y km प्रतिगंटा ठीक है यहां रखेगा इसमें condition क्या है condition यह है इसकी condition यहां लिए देता हूँ कि distance should be same distance should be should be same यह जो दूरी है दूरी समान होनी चाहिए दूरी समान होनी चाहिए अगर ऐसी condition बनती है तो औसत चाल का formula क्या हो जाता है औसत चाल का formula हो जाता है 2xy upon x plus y ठीक है अब देखिए यहां पर x यानि पहली चाल दी गई है आपको x की value दी गई है कि यह सारी value रख देनी है आईए इस formula पर रख दे है क्या आएगा दो गुड़े 80 गुड़े 20 बटे यहां पर 100 आ जाएगा ठीक है अब इन दो 0 से यह दो 0 हम cancel कर सकते हैं आपका answer आगया है दो गुड़े आठ गुड़े दो गुड़े इनको गुड़ा कर लिजे आठ दुने शोला दुना बत्तिस यानि बत्तिस किलो मेटर प्रतिगंटे आपकी क्या आगई एवरेच चाल आगई यह आपका answer होगा देखिए कौन सा विखल्प सही है तो यहां 32 यानि C वाला जो option है वह आपका सही होगा I hope आपको समझ में आओगा ध्यान रखेगा यह औस चाल का formula important है तो यह वाला जो formula है न यह वाला औस चाल वाला यह वाला formula आप जो है याद रखेगा ठीक है आगे बढ़ते हैं अपने अगले question की तरफ में 27 नंबर question में कह रहा है कि दिये गया है चित्र में EE जो है वो BC के समाना अंतर है यह जो मांग बनावा बच्चों यह आपका समाना अंतर का होता है मतलब समाना अंतर ठीक है एक दूसरे के parallel है जैसे आपके train की पढ़ रहां द दिए है यह वाई लाएं ठीक है और यह जो BC है यह दोनों आपस में क्या है parallel है यानि कहीं मिलेंगी नहीं जैसे आपका AB और AC क्या है यहां इस point पर मिल रही है ना ठीकिन यह कहीं मिलेंगी नहीं यह जो कहते है जो कहीं मिलती ना हो एक दूसरे से ठीक है चलिए यहां यह आपने कुछ दिया भी हुआ हम लोग को एक जानकारी दिये कि बाई सब डी जो है बटे बीसी जो है एक बटे चार है चलिए बीकों सा है ये वाला जो बीसी कौन सा है ये वाला ठीक है ये सवाल अगर मैं पता हूँ आपको अच्छों तो ये आया हुआ है सरवांगसं त्रिबुज अगर आपने पढ़ा होगा तो आपने देखा होगा कि दो त्रिबुज को समरूप हम दिखाते हैं समान और समरूप में अंतर होता है ज्यांद कियेगा समरूप का मतलब होता है क्या है एक ही रूप जैसा जैसे आप देखते हैं कि अगर कहीं आप मार्केट मे नहीं कि पंदल पहुँत तो कोई चीछ चोटी मिल रही है वह यह चीज बहुत बड़ी मिल रही है वह यह दो और भी मिल रही है वे जिस अमान नहीं बाइब चाहिए यह समुख और समान में अंतर क्या है तो जब मैं बहुत है कि वह एक जैसा नहीं है अंतर है तो अगर इस वाले में आप देखे इस वाले जो पिस्टोशन को तो देखे ए और दूसरा त्र भीजी एक यह बन रहा है, यहां और देरह से गर बीच से में एक लाइन खीछ दू, दूसरे टॉल देते न, रिलते छलो ब्लैक लरगे ब्लैक दिखेंडेते, तो हम यहां पर एक त्रभीज यह बना देते है और, यह बन गया अचा रोई दा, जा हुआ? जो क्या बना है ABC दूसरा त्रूज हमारा क्या बना है त्रूज A B E ज़र समरूप दिखाने के लिए आ तो आप जो बुझाओं का सरी कौंड अगर आप तीनों कोड दिखा दीजिए तीनों कोड एक बुझा इस तरीके से कुछ होता है न उसमें कि आप दो कोड एक बुझा तो व क्या है यह उभय निष्ट मतलब क्या है दोनों में है त्रिभूच का जो ओर इस गार इस वारे ट्रिभूच का ओर है क्या है चूकि डीए हम लेकिंगे चू की डीए क्या है पारलल है B C के तो अगर ये पैरलल रहते हैं, ये दोनों लाइन अगर पैरलल हैं आपस में, इनके तरफ यहाँ जो कोण बनेगा वो इसके बराबर होगा, और ये वाला कोण किसके बराबर होगा, वच्छे ध्यान रखेगा, यानि कि कोण अगर मैं इसकी बात करूँ, A, D, E की बात कर कौन A, T, D की बात करूँ तो ब्रावर होगा A, C, B के कौन A, C, B के इतना मुझे इसलिए करना बढ़ रहा है क्योंकि मैं आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ अदर्वाइस ये कुश्चन बहुत एक मिनिट का कुश्चन है ये ठीक है एक मिनिट से कम मेरे खा सकते तीन से कुश्चन है ये ठीक है अब यहां से ये तो तीनों आपको मिल गए है न ये जो आपको तीनों चीज़े मिल गई है पहला कोड ये मिल गया आपको दूसरा एंगल ये मिल गया आपको और तीसरा ये मिल गया तो तीनों चीजों से आप क्या कह सकते हैं कि ये तीनों एंगल और ये तीनों एंगल आपस में क्या हैं बराबर हैं यानि कि एंगल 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 समरूपता से रूपता से हम बदा सकते हैं प्रूफ कर दिया हमने कि जो त्रबूज ए बी सी है वो क्या है समरूप का इसे ही म तिर्बूज किसके है, A, D, E का है, यानि कि ये जो तिर्बूज है, ये इस तिर्बूज के क्या है, समरूप है, अब दूसरी बात याद रखेगा, जब कोई जी समरूप होती है, इस तिर्बूज जो है, यानि ये तिर्बूज A, B, C, और तिर्बूज क्या है, A, D, E अगर समरूप है, तो इसमें इनका जो भुजाओं का अनुपात होता है, वो बरावर होता है, यानि कि अगर मैं बात करूं इस भुजा की, T, E की, तोरी, ये अगर इसकी पहले वाले पुजा क्या होगी, A, D माल लेते हैं, चलो इसको, A, D माल लेते हैं, A, D, B, B, C, आप धिहान रखिएगा, ये जो मैंने बनाया है, तिर्बूज, यहाँ पर मैं इसको थोड़ा इस तरीकेश बना देता हूँ, अगर आपको समझ में ना आरहा हो, ठोड़ा सा, और अच्छे समझा देता हूँ, इन को आलग कर देता हूँ, ठीके, इन को मैं अलगी कर देता हूँ, यहाँ पर मैं ये वाला बना देता हूँ, ये वाला bill, B, 3 और यह छोटा वाला निकल कर गया था ना इसको इसको दूसरे कलर ले ले लिया लिए हमेने यह वाला ले लिग अमेरे खाल सा थोड़ा और Trier हो जाएगा A, D, E इसको मैं निकाल लिए इसमें से काटके न अब हमने कहा ये कोण और ये कोण तो आपस में क्या है वे निष्ट है और ये वाला कोण और ये वाला कोण क्यों बराबर होगा क्योंकि ये पैरलल है आपाले में इगर दो रेखाओं को एगर रेखा काट रही है तो यह कोण और यह कोड संगत कोड क्या होगा? आपस में बराबर होगे यह कोण भी हमने प्रॉब कर दिया कि यह इसके बराबर होगा ठीक है अब बचे है ये D वाला तो E वाला ये देख रहे हैं कि ये वाला भी जो कोण होगा वो इस कोण के क्या होगा बराबर होगा भाई जाब ठीक है अब तीनों गर कोण बराबर होगे तो हम कहते है ये छोटा ट्रेडी बियर है ये बड़ा वाला ट्रेडी बियर है तो इ इसमें समानता क्या होती है अगर इसके लिए समरूप होता है तो इसमें कंडिशन ये लग जाती है ठीक है जहां रखेगा छोटी भुजा एडी लिखा न आपने इसकी ये भुजा ले लिया तो इसकी एई भुजा ले लिया तो इसकी एई भुजा ले लिया तो इसकी एई भ वाला छोटे वाला त्रभूज का लेते हैं, छोटा त्रभूज है, तो नीचे बड़ा त्रभूज है, तो सेम वही करिएगा, यह ऐसा नहीं करिएगा, एक में बड़ा लिख दिया, एक में छोटे का लिख दिया, ठीक है, आप उपर छोटा लिखने तो पर छोटे का ही लिखते जाई है और निचे बड़े वाले का लिखते जाई है इस तरीके से कर सकते हैं हमें पता है कि इसकी वैलू दी हुई है तो हम लिख बता सकते हैं कि भाई साहब एडी बरावर एबी बरावर एए अपॉन एसी बरावर एक बटे चार बीव आप बॉन वीचर दिए गया है कि यह पहुछ सारी बराबर है हो सकता आपको यह क्या पूछ रखा आपको एडिया पूच रै Toutे यह वैलु पूच रिखता है तो यह वैलु पूच रखिते है क्याम युटार से guilt जहां रहेंगे चलिए बच्चो अगले कुशन की उपर चलते हैं अपने कुशन नमबर 28 क्या कह रहा है कि कह रहा है बाई साब यदी एक्स की पावर 4 प्लस 1 अपॉन एक्स की पावर 4 की जो वैलू है वो 34 है आपको बताना है कि एक्स माइनस वन अपॉन एक्स जो होगा वो कितना होगा कोई बात नहीं हम बताएंगे भाई कि इस सवाल कर बढ़ने से पहले मैं आपको दो चीजे बता दूँ कि आपको इसमें से एक दो चीजे याद होनी चाहिए जैसे ए प्लस बी का आपको होल स्क्वार याद होना चाह है तो प्लस बी लग जाता है यहां पर यहां माइनस तो माइनस वे भी याद ही अंतर आता है ठीक है चलिए अभी आपको हम बताने जा रहे है इस सवाल के बारे में तो जो दिया है उससे से जुरू करते है यानि एक्स की पावर फोर को मैं लिखता हूँ एक्स स्क्वाइर का फोल स्क्वाइर दो दूनी चार फिर आ जाएगा घातां का नियम और घातां की बहुत अच्छी वीडियो मैंने बना रखिया है ठीक है चैनल पर अबलेबल है जाके आप देख सकते हैं 34 हो गया कोई वैलो हमने चेंज नहीं की अगर आप कहिए याद दीजे तो हम एक को रहां आपन एकक्स वाइर का यहां पर भी होल ऊसपायर हो गया बराबर थरटिफोर यहां पर तो यह भी नहीं मिल रहा है मैं लेकिन हम जानते हैं कि इन दोनों का गुड़ंसल अगर करेंगे तो एक आएगा क्यों कुगी एकसपायर को अगर भग ऑन एकसपायर के जोड़ दे, इसमें अगर हम two जोड़ दे, दोनों पक्षों में, इतना जोड़ दे, दो जोड़ दे, तो लिखेंगे यहाँ पर दोनों पक्षों में दो जोड़ नहीं पर, ठीक है, कोई फरक नहीं आएगा, क्योंकि दोनों तरफ जोड़ रहे हैं, अगर गुड़ा भात तो बहुत भी कर रहे हैं आप दोनों तरफ कर रहे हैं तो मतलब आप वैलू को चेंज नहीं कर रहे हैं लिखे चलिए आपर x2 का हो जाए कितना all square plus one upon x square का all square plus two पराबर 34 अब एक चीज़ आपको जाना रहे हैं दोन तो चंदोड़ने हम इधर भी दो इधर भी दो फिर बाद में इधर लेका यह माइनस कट जाएगा जोन दो से दो पर अपने काटना नहीं है हम इसको लिसकते हैं दो गुड़े x square गुड़े one upon x square ऐसा लिख सकते हैं लिख सकते हैं तेके अब आप देखिए यह formula बन रहा है कि नहीं बन रहा है यह वाला formula अब इसको a मान ले हम थोड़ा color change करो आपको जाले यह a मान ले और यह b मान ले तो क्या हो रहा है a का square हो रहा है यहां एक सक्वायर यहां दो गुड़े a गुड़े b हो रहा है यहां a और b हो रहा है यहां 2 a भी बन रहा है कि नहीं बन रहा है यहांपर यह क्या हो जाएगा a plus b का whole square और a की value क्या है आपकी x square है यहांपर और बी की value क्या आई है 1 upon x square आई है तो हम इस चीज को यहाँ पर लिख देते हैं भाई साहब यह लिखा जा सकता है x square प्लस 1 upon x square का whole square बराबर कितना हो जाएगा 36 हो जाएगा यह square पूरे का हो गया तो इसको इधर ले जा सकते हैं तो क्या हो जाएगा x square प्लस 1 upon x square बराबर अंडरोड 36 यह value आजाएगी 6 6 का square होता है 36 6 का square होता है 36 होता है तो जाएगा 6 बाहर आजाएगा यानि कि आपकी जो value आई है अभी x square प्लस 1 upon x square की value आई है 6 अब ध्यान रखिए बाई साहब यहाँ पर हमें यह चाहिए इसका कोई अर्थ नहीं है फिर से solve करेंगे हम हम इसको लिख देंगे x का square प्लस 1 upon x का square पुरे के लिख सकता हो ना मैं और यहाँ पर हम बराबर 6 लिखेंगे अब देखिए हम क्या कर रहे हैं हम यहाँ दोनों पक्षों में क्या करेंगे यहाँ पर द्यान रखेगा यह तोड़ा इधर ही लगा रहा हूं मैं कुशन को इसको erase कर देता हूं मैं यह भी को ठीक है चलिए अब हम जोड़ेंगे नहीं घटाएंगी क्यूकि हमें A-B लाना यहां माइनस का चिनन नहीं है तो हम इसको क्या करते हैं दोनों पक्षों में दो घटाने पर दोनों पक्षों में दो घटाने पर फिर यहां से देखिएगा तो हमने आयाओ क्यानी दिए एक्स का whole square हो गया plus one upon x का whole square हो गया भाई साहब minus 2 कर दिया और यहाँ पर मैं लिए सकता हूँ x into one upon x कोई फरीख नहीं दो से 2 कड़ी जाएगा यह एक से कड़ी जाएगा ठीक है बराबर यह हो जाएगा 6 में से 2 घटा देंगे अब देखिए यहाँ पर यह क्या बन गया है यह value आपकी color change करते है नोड़ा सा यह value आपकी a हो गई है अब यह value b हो गई यानि x आपका क्या हो गया a हो गया और one upon x क्या हो गया आपका b हो गया a square plus b square minus 2ab minus 2ab है तो क्या हो जाएगा x a minus b का whole square यानि x minus one upon x का क्या हो जाएगा whole square बराबर 6 में से 2 जाएगे तो 4 आएगा इसको थोड़ा सा आगे solve करेंगे इस square को यहाँ लाएगे तो x minus one upon x की जो value होगी वो under root 4 होगी जो की होती है दो दो का square है न अब देखिए दो कहां आ रहा है पहला ही दो आ रहा है यह आपका answer होगा आई होप आपको इस हमझ में आया होगा ठीक है यहाँ पर जो x minus one upon x की जो value है क्या आ जाएगी दो आ जाएगी यह आपका answer बहुत डेटेल में बता रहा हूँ एक एक point में आपको छोड़ नहीं रहा हूँ ठीक है तो दूसरी बात यह याद रखिएगा कि question आपके exam में गल पिलागे ठाक नहीं सकते हैं आपको थोड़ा और आगे लगाना पड़ेगा हाँ इस पीड अच्छी खासी तीर जाएगी बड़ा प्रेक्टिस करिए ठीक है जब आप प्रेक्टिस करते हैं तो आपकी speed अच्छी हो जाती है ठीक है इसको erase कर रहे हैं इसको erase करने को की 1 14 जोड़ा जाए तो 75 प्राफ्त होता है तो संक्छा क्या होगी जब इससा कुछण आये तो मान लीजी माना संख्या बराबर क्या हो जाएगी भाई साथ संख्या बराबर एक्स हो गी अब कह रहे हैं कि संख्या में क्या कह रहा है उस संख्या का एक चौथाई जोड़ा जाएगा इदि किसी संख्या में यानि एक्स में एक्स में क्या किया जाए इसका एक चौथ हाई जोड़ा जाए तो एक सवाल लिया गया है याई लीनियर equation बन गया है आप इसी को solve कर लीजे भाई जाब पटे में चाहे इसको एक कर लीजे यह चाहे आप 4x प्लस इसको सिद्राइटली करना चाहे तो आप 5x भाई 4 कर सकते हैं नहीं तो आप लासा ले लीजे 4 आएगा यहाँ आएगा 4x यहाँ आएगा कितना x आएगा बराबर 55 आजाएगा यह आपका जाएगा 5x बटे 4 बराबर 55 आजाएगा ठीक है फोड़ा सा और solve करेंगे तो 5x की value क्या आजाएगी आपकी 75 गुडे 4 आजाएगी x की value आजाएगी 75 गुडे 4 बटे 5 पांस इसको काट सकता है तो कितना हो जाएगा 5-6 15-65 होता है न 15 आजाएगा 15 चोब को 60 x की value कितनी आजाएगी 60 किसी में आ रहा है जिब बी वाले में 60 आ रहा है तो यह आपका answer होगा कुछ था नहीं इस question में ठीक है अब इसमें हो क्या रहा है एक चीज आपको ध्यान रखना है कि दिखी question क्या होता है कुछ question lengthy होते है बड़े होते हैं मानते हैं ऐसा नहीं होते है साही question easy आते है बड़ कुछ question जिसे आपके 50 question आ रहे है तो पचीस question तो आपके easy आएंगे ठीक है तो यहाँ जो time बचेगा यह की power one upon x जो है यह बराबर है रहे होगा यह one upon x जो है यह बराबर है b ki power one upon y बराबर c ki power one upon z है यह साहब कहा रहे हैं कि और एक और चीज़ दी है b बराबर है b square है a c k आपको पुछ रहे है कि x plus z की जो value है वो बताइए ठीके साहब यह आपको find करनी है find the value कोई बात नहीं यह बड़ा easy सवाल है कोई दिक्कत नहीं है हम जब इस तरी के question मिल जाए है न हमें आपको कुछ नहीं करना है आपको करना है कि भी इस लो a की power 1 upon x है कोई बात नहीं और बराबर b की power का है 1 upon y है इन सबको बराबर हैं आपस में इनको बराबर मान लो k k आप मान लो m मान लो b मान लो c मान लो कोई भी आप मान लो लब ऐसा मत मानओ किóc इस confusion हो जाया ऐसा मान लो कि a, b, c, x, y, z से अलग मानो k मान लो, l मान लो, h मान लो कुछ भी मान लूड़ो है चलिए हम वे बहीं बाइन के बराबर में देजिए उसे रखा आ तक कि आपको मैं न चैलिए एक जाएगा एकीपावर किया है वन अपॉन एक्स को मैं लिए सफताहू कि ए वराबर क्या देगा बटे में करणी पढ़ाया है मैंने नहीं पढ़ा जाके पढ़ लीज़ेगा की पावर X हो जाती है कि दर जाएगे दिद आप वाई है से मैं यहाँ पर क्या होगा बीड़ी पावर वन अपन वाई है और टाकर यहाँ जाएगा कि जो b का square है वो a c के बराबर है बाई साथ चले कोई नहीं अब b की value तो पता ही है आपको k की power y है k की power y का square कर दीजिए और a की value कितनी है k की power x है और गुड़े में क्या कर दीजिए c की value कितनी है k की power z है चले अब करना क्या है यहाँ पर यह गुड़ा हो जाएगा तो k की power क्या जाएगा 2y हो जाएगा और चुकि base बराबर है तो घाते आपस में क्या होती है जुड़ जाती है तो k की power क्या जाएगा यहाँ पर x plus z फिर गाता अंकर नियम दोनों पढ़ा रखा है मैंने करनी पढ़ाया है गाता अंकर नियम पढ़ाया है अगर बच्चे ने class अच्छे से लिए होगी तो आपको पता होगा कि अगर basis यहाँ पर सेम है तो 2y जो होगा वह आपको कितना होगा एक्स प्लस जट की बराबर होगा ज्यानि कि इस चीज को मैं अगर ऐसे लिए दूँँ एक्स प्लस差不多 जड्ड जो गवह वह बराबर होगा ढोई के तो कोंई दिकत है हमें क्या निकालने थी एक्स प्लस जड़ की तो की निकालने थी यही बालस कितनी आ आए कि यहाँ पर 2y आजाएगे नहीं आजाएगे तो आई कहीं पर है जी बिल्कुल स्थी वाला टू आई है तो यह आपको क्या हो जाएगा एंसर हो जाएगा ठीक है एजी था कि नहीं था चलिए आगे बढ़ते हैं नहीं कि रभी के पाँ ज्यादा पावर है या कमल काम चूर है छे दिन में कर रहा है ठीक है तो रभी भाई साब दो दिन में कर ले रहे हैं और कमल जो है यह सहाब कर रहे हैं कितने छे दिनों पूरा कर रहे हैं अब करें याजी दोनों मिलकर उसको करें तो वे कितने दिनों म पूरा करेंगे, ति लोग अभी कहा गया कि बाई ऐसा करो कि दुनों मिलके पूरा करो एक काम, ठीक है, कोई बात नहीं, इसको भी अकेले के लोड पड़े, तो हम यह कह सकते हैं बाई साब, कि दो दिन में इसे रवी क्या है क्या कर रहा है, रवी एक काम करता है कितना, करता ह है, पराबर, दो दिन में, इतना तो पता है आपको न, और कमल एक काम करता है, एक काम करता है, कितने दिन में, शे दिन में, अगर इसी को मैं पलट कर लिखूँ, दो दिन में कितना काम होता है, रवी द्वारा एक दिन में किया गया काम कितना होगा, इसे दो दिन में, रव रभी दो दिन में करता है बराबर एक काम एक वर्पूरा करता है ठीक है तो रभी जो होगा वो एक दिन में कितना काम करेगा इसको मैं एक लिखना हो एक दिन में करता है कितना एक बटा दो आ जाएगा काम करेगा ठीक है यहनी आधा काम आज करेगा आधा काम करेगा आधा का आप कमल का लिज लिजिए तुक कमल क्या होगा कंवल से दिन में कितना काम करता है तो अब दोनों करते हैं कितना दोनों एक दिन में कितना काम करते हैं दोनों एक दिन में काम करते हैं तो भाई साब इनका एक दिन का काम हो इनका एक दिन का काम क्या कर लेंगे हम जोड लेंगे कि नहीं इनका एक दिन का काम कितना है रभी का एक दिन का काम कितना यादा है और इनका सहाब का एतन्का पर बटे 6 है एक बटे 2 और एक बटे 6 को क्या कर लेंगे हम जोड़ लेंगे लासा ली जीए गए तो 6 आएगा यहाँ पर 3 आएगा यहां पर कितना आएगा एक आएगा यानि चार बटे छे आएगा कट भी चाएगा दो दोनी चार दोते ही यानि दो बटे तीन ठीक है यानि दोनों मिलकर क्या करते हैं दो बटे तीन काम करते हैं दो सरी दो बटे तीन भाग काम करते हैं ठीक है यानि कि हम कह सकते हैं एक, ठीक है, दो बटे तीन काम कर रहे हैं, यह भाग यहां पर लिखा हैं, दो बटे तीन काम कर रहे हैं, कितना, एक दिन में एक काम करेंगे, पूरा-पूरा एक काम, एक काम, एक वर्क जो रहे हैं, काम करते हैं, एक बटे दो बटे तीन हो जाएका तु तो इस ही को कहीं आ रहा कि यह इन्विट है हम नहीं आ रहा है इसी को अगर आप मिस् ens है न सब्सक्राइब करेंगे तो क्या लिख सकते हैं यहां पर एक सही एक बटा तील लिख सकते हैं एस इसक रिशे हैनों कि रेज करता हूं यहां पर लिखेंगे आप यह एक रिपीट कर दे रहा हूं मैं ठीक है क्या कह रहा है कि बाइच साब रभी जो है आपको जो वालू दी गई यह रभी जो है एक दो दिन में काम कर रहा है और कमल एक काम करता है छे दिन में हमने क्या किया उनके एक दिन का काम निकाल लिया एक दिन का काम कितना होता है तो एक बटा दो आ गया इसका एक बटा छे आ गया अब दोनों का मिलकर कितना आ गया दो बटा तीन निकल के आ गया भाई साब तो हम यह पता करते हैं कि दो बटा काम एक दिन में कर रहे हैं तो ए कितने मिलायें हैं तब चार के पड़ी होगी तभी तो पांस गुड़े-4 करें तभी तो इस तरीके से हम उन्हें बटे में कर लिया अब जब बटे में करते हैं तो इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि यहां नीचे वारा दो बटा-3 है उपर वाला हम क्या कर लिए एक ब इसको तीन वटे नहीं दो वटे तीन ही फिर से लिए तो यह सारे concept में आपके यहां पर clear कर दे रहा हूं चलिए अगले प्रस्ण पर आते हैं अपने अगरो की माधिका पूछ रहा है आपसे इस question में कोई question छूटा तो नहीं है इसके पहले वाले में इसके अगरो की माधिका है माधिका निकालने का इसके अगर माधिका आपको निकालनी है तो पहले तो इसको आप एक क्रम से लिख लीजिए ठीक है जैसे इसमें लिखा गया 25, 34, 31, 33, 32 के बाद मैं क्या थेस यहां लिख लिए इन्होंने फिर 22 आ गया तो यहां 20 भी आ रहा है इसको क्या कर लिजीए बढ़ते करम में लिख लीजिए अन्ही पहले क्या आएगा आपका देख जिख आपके सेह मन Detch 20 हो गया उसके बाद क्या 27, 27 नहीं दिख रहा है, 28, 29, 31 है, 30 नहीं है, 31 है, 31 भी है, आपका 32 है, फिर उसके बाद में 34 है, 35 है, 31 है, 32 है, और 34 है, उसके बाद में 35 है, कितने भी आपकी चीज़े खतम हो गई है, अब इसों काउंट कर लिजे कितनी है यह, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, तस, यहीं जो नंबर से कितने आए हैं, आपके दस आए, जो कि क्या है, समसंख्या है, अगर समसंख्या की माधिका क्या होती है, माधिका का फार्मूला क्या होता है विसाब, यह होता है, एन बाई टू वापद, प्लस n by 2 प्लस 1 वापद बटे में होता है इसका 2 चलिए n by 2 वापद मतलब इनकी वालू कितनी है दस रख दीजिए यहां पर 10 बटे 2 प्लस 10 बटे 2 प्लस 1 यह दूसरा वाला सिस्टम है वापद है न इसमें यहां प्लस में लगाएंगे वापद लिख देंगे हम एक और इस 10 by 2 प्लस 1 वापद इन दोनों का आपस में जोड़ेंगे बटे 2 कर देते हैं यहां क्या आजाएगा दो बंचे 10 और दो बंचे 10 तो यह पांच वापद आजाएगा प्लस लिखेंगे 6 वापद बटे 2 होगा पांच वापद कौन सा रिके एक दो तीन चार पांच वाँच व 20 प्लस 1 तीस जोड़ दीजिए बटे 2 कर दीजिए 9 6 15 5 होगा तो दो चार एक पांच पच पन बटे 2 इनको आप काटेंगे दो से तो दो दो नी 4 दो सते 14 दो पंचे 10 यहां पर अगर विसम होता तो यह आपका एंसर आ गया ठीक है कहीं आ रहा है जी बिलकुल आ रहा है सी आए ज़ह आल आपका ठीक होगा तो मांधिका निकालने का बहुत यह एकस मे कोई ज्यादा यहाँ पर अगर विसम होता तो यह आपका एंसर हो जाता ठीक है वापत यहां और मांधिका अूम्न्लाइन अभी अनलाइन ख्लासिस नहीं ली हैं अपने पढ़ाई होगा इसको अगला कुशन आते हैं 33 नंबर उससे पहले इसको बॉड़ा एरेज करते हैं 33 नंबर कुशन जो बड़ा ही अच्छा कुशन आया है ये बोर्ड मास्नियम का कुशन है ठीक है माइनस यहां लगा गया गया 1 2 5 यहां पर मचला ब्रेकर लगादिया इनलोंने 4 प्लस यहां पर पांच बटे 6 है है और माइनस है 1 बटा 3 plus 1 बटा 2 उसके बाद में ब्रेकट ये बंद है ये बंद है फिर ये भी बंद है ध्यान रखिए का यहाँ पर फुटा पाई लगाया गया यहाँ पर पाई ब्रेकट लगाया गया ठीकि ये कुशिच्चन बड़ा ही इंपोर्टन पुशिच्चन है गलती मैंने गहां कि थी, यहां पर अगर आप माइनस एक बटा तीन है न और प्लस वन बाइ टू है, ठीकिहें और पाँच बटा यहां पर छे हैं, इन सब को अगर आप सॉल्व करते हैं, यह पूरी प्ली बेकर को भी सॉल्व करते हैं, इनका लासा कितना आ रहा है, छे आ र हमें जानते थे 5-3 कितना होता है भाई साथ होता है आठ में से 2 गटाएंगे बटे 6 यह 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 एक अंसर आ गया लेकिन यहीं हमने गल्ती करते अब गल्ती क्या कि आप देखेंगे इसको erase कर देता हूँ यहाँ पर इस पूरे की वैलू कितनी मैंने निकाली है एक निकाली ना आपके सामने आप देखें जो हमने गल्ती की थी आप भी मत दोहराइएगा काफी इंपॉर्टन सवाल है ठीक है चलिए देखें मैथमेटिक्स में क्या है कि भाई साहब इन्होंने कहा है कि यह पाई है यह एक ब्रेकट है यह बाद में आएगा यह जिसके पास भी ब्रेकट लगाए यह यह प्लस में है ठीक है तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो 9 बटे 20 करेंगे माइनस बड़ा और एकट लगाता हूं बटे 5 प्लस एक बटे 4 प्लस जहां पर 5 बटे 6 माइनस यह पहले इसको सॉल्व करना जिसके उपर पाई लगा है पहले उसी को आपको सॉल्व करना है यहां क्या करेंगे आप छे आएगा और इस वाले माइनस को नहीं काउंट इसका माइनस है यह जाने का प्लस ही है इसको एक दिवार यहां पर आप फीच दीची चाहें एक बटे 3 और एक बटे 2 को आप जोड रहे हैं तो यहां पर आएगा 2 प्लस 3 आजाएगा ठीक है और यहां पर मैं ब्रेकट बंद करते जा रहा हूं यह नौ बटे 20 माइनस एक बटे 5 प्लस एक बटे 4 प्लस यहां 5 बटे 6 है माइनस है यहां 3 तो कितना आएगा पांच बटे 3 अब यहां पर देख़ें इंट्रेस्टीव सत्वत्या पांच बटे 6 में से पांच बटे 6 कट रहा तो यह बालिवी इक जाएगा पर जीरू आएगा यांदी कि 9 बटे 20 मेह तो माइनल एक बटे पाँच प्लस एक बटे चार प्लस यहां क्या आ गएज जीरो आयो एक ने है बताई एगे और देकिए इसमें क्या होता है कि सबसे पहले आपको पाई ब्रेकट यूद करना को था कूना होता है बाद में गल्ती की हमने इसको क्या किया अंडर इस्टिमेट कर दिया था ठीक है तो आप भी मत करिए ऐसे नहीं तो गरत हो जाए चल यह तो इसको हमने क्या का रखता ब्रेक वेटा आज एक नहीं नहीं कर शुद माइन आ यह शोन है इंक लासा कितना आएगा पूरी पूरी वैलू कड़ गए जीरो आगे अब बदाइए यहां पर इतना वड़ा सवाल था एंसर क्या आया जीरो ठीक है फोदा पार्ट निकली चुई है यह आपका सही होगा ठीक है अगला कुशन आपका है 34 नमबर यह अच्छा सवाल है करड़ी से लिटेटर है तरह की ऊजते हैं आफे की अजयरे से की सब्सक्राइब यहां पर यहां पर इसके तीन गुड़न नहीं बनेगा पर अटेकर की पावर घूवर implicate सीया कैसरा आता है cancel नहीं होता है बतलब आपकी value ए आती है तभी यह बाहर निकलता है ने तो बाहर नहीं निकल गाएगा तो यहां पर अब देखिए यहाँ पर यह हो सकता है कि भाई साब क्यूब में 8 है तो यह बाहर निकल जाएगा फेले इससे solve करना शुरू कर रहे हैं ठीक है तो हम क्या देख रहे हैं भाई साब कि ऊंवर रूट में क्यूबड है यहांपर 21 है प्लस यहां पर रूट में 16 है तो 4 का स्कुर हो सकता है फिर फिम डे हो जाएगा प्लस यहां चार बाहर आ जाएगा और यहांपर 2 बाहर आ जाएगा अब देखिए एकीस चार पचीज़ दो 27 यानि क्यूव रूट में 27 आ गया और हम जानते 27 जो होता है वो तीन का क्यूव होता है यानि कि तीन बाहर आ जाएगा यह आपका एंसर हो गया यह बड़ा एजी दिमिर्शे था ठीक है अब आपको आराम से इसमें जितने भी नंबर होते हैं आप आराम से गेन कर सकते हैं कुछ ज्यादा करना नहीं था बस हमें थोड़ा से अपना दिमाग लगाना था करड़ी मैंने पढ़ा रखा है जिस बच्चे नहीं पढ़ा है जाके क्लास देख सकता है इसके बारे में अच्छे से बताया भी एमने ठीक है चलिए चौतिस नम्बर कुशन हो गया है आगे पढ़ते है एक पतंग की डोरी एक सो फचास मीटर लंभी है चलिए एक पतंग बनाते है पतंग जैसे बात ऊड़ रही होगी से जो डोरी है एक यह वाई जाब यह कित्ति है एक सो फचास मीटर लंभी है अब कह रहे हैं कि जो 36 से प्थाट डिगरी का कोण बनाती है 36 मतलब जमीन से जमीन पर जो बच्चा उड़ा रहा है वो कहरा है कि यह जो डोरी है वो 60 डिगरी का कोण बना रही है यह लो कोई बात नहीं अब गहा है तो पतंग की जमीन से उचाई है अब यह तो जमीन है 36 वाला अब किसकी उचाई कह रहा बता दो यह कि उचाई क्या होगी यह अब बताई आप लोग क्या हो सकती हो चाहिए सबसे पहली बार तो यह तो ट्राइमेंटर के कुश्चा है हम यह देखेंगे बाई साब यह क्या बन रहा है आपका 90 डिगरी का कौन बन गया ठीक है तो इसके सामने क्या हो जाएगा यह आपका जो हाइट है वो क्या हो जाएगी लंब हो जाएगा यानि इसको परपेंडी सब्सक्रेट के giard हेगा यानि क्या रक है और ख़िए NS रचल बेदी का महां सभी कि बच्चे बच्चे को पताऊगा डूट् ठीक होता है और 15 hydina होता है ठीक है बुड़ा कर लीजिए बाइस अब ग्रॉस मुल्टिपिकेशन कर लीजिए एक सो पचास को उदर भेर दीजिए दिसके दे हेच की वैलु आ जाएगी रूट 3 बाइट 2 में क्या हो जाएगा 150 से गुड़ा हो जाएगा कीव कि इधर भाग में वदर गुड़े में जाएगा तो कितना आएगा 65 आएगा एच की वैलु कि दर नहीं आ गई तो 65 अंडर रूट 3 और सॉल्ब करना जाएं तो रूट 3 की वै हमारी ठीक है और हमने क्या किया है यहां पर हैं सब बस दो तिन लाइन में लेकर आ गए यह सारे कुशन बड़े एजी है उनको आप लगा सबते हैं अपने टाइम बहुत अच्छे तरी मतलब 30 सेकंड इनफ है 30 सेकंड इनफ है बहुत ज्यादा है इस कुशन हो के लिए ठी कुशन में कल्कुलेशन नहीं आती है लेंदी भी कुशन रहते हैं ठीक है आगे बढ़ी है अपने कुशन में तो वर्गी कर ताकडों की मादिका बाइस आप देखिए इसमें कौन सा फामुला लगेगा यह भी वाल लगेगा डेरिवेशन जो अगर आप कहेंगे तो मैं आ आपको करके बढ़ा दोंगा अगर आपको डेरिवेशन चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं हां डेरिवेशन चाहिए फिला लीजिए इसको रट लुँचा जाता है ज्यान रखीगा पकूशा जाता है एंग्जाम है और बच्छे ने देयार चुनो ठीए कोई बात नहीं है इसको तो कर लेंगे लेकिन करना नहीं है इसको रटके रखेना है अपने आपको ठीक है रटके इंदर सेंस फुड़ा थमज़ के रखिए अपकी डेरिवेशन में करवा दूंगा तो आपको रटने की जरुवत ही नहीं पड़ेगी ठीक है डूसरा क्या लिखा था यह यह तो पःला समेकरन बन गई चलिए दूसरा क्या लिखा है टूसरा क्या लिखा है क्यूणपाद अर बराबर लिख Four the Q बटे R लेख सकते हो आप क्या 8 बटे फिर दूसरा समीगरण हो गया अब पहला और दूसरा समीगरण क्या कर दीजिए आपस में गुड़ा कर दीजिए क्योंकि हम देख रहे हैं कि यहाँ पर Q से Q कट जाएगा और P अपॉन आ रहा जाएगा जो वही हो पूछ रहा है चाहिए P अनुपाते R निकालिए चाहिए P बटे Q निकालिए बात तो सेमी है क्या कर लिजिए सीदे सीदे आप उठा कर दीजिए दोनों समीगरण एक को और गुड़े दो कर दीजिए तो भाइस आप P अपॉन क्यों को गुड़ा कर दीजिए तो बराबर के इस तरफ वाला इससर चुड़ा हो जाएगा कि अपने वाले विरादरी वाले लोग इसमें गुड़ा हो जाएगे और ये जाब बराबर के उस तरफ हैं जो नदिया के पार हैं वो उदर गुड़ा हो जाएगे आठ बटे नव हो गया चलिए चार दुनी आठ होगा तीन तरीका नव होगा और ये क्यू से ये क्यू खटम हो जाएगा तो पी अपन आर की वैलू आ गई दो बटे तीन या इसको ऐसे लिख सकता हूं पी आउन पाते खरे लिखेंगे आर केंगे तो यहां पर आर बराबर लिखेंगे दो अनपाते थीन ठीक है यह आपका एंसर आ गया है दो अनपाते दिना रहा है जी बिलकुल आ रहा है तो आपको क्यों से सही होगा बी नमबर सही होगा या 38 नमबर के बिलकुल गुछन को रहा है यही संभाहू तो तरबूज का घागेशर थे कह ते क्यों और बराबर होते हैं तिहां वाही संभाहू तरभूज का च्छेटरिफल कीया है संभाहू तरभूज का च्छेट meow बराबर है 25 अंडर रूट 3 मेटर स्क्वायर ठीक है हम जानते हैं कि संभावत रूज के श्हित्रफल का फार्मुला होता है रूट 3 भाई 4 भूजा का स्क्वायर बराबर है कितना 25 रूट 3 अब यह रूट 3 रूट 3 रूट 3 काट दो टार भाग भूजा का स्क्वायर रूट 3 रूट रूट का स्क्वायर रूट नकर आएगा अब उसका परिमाप होगा कुछ बच्चे क्या होता ने यहीं कुस हो जाता है तो परिमाप का फॉर्मला यो मैंने कहा तो पहली बता दिया ए ए इसको कुछा होता है यह इंट विजा अबर से तीन बार चाया उनको जोड़ लीजिए तुर्ष पीन गोड़े 10 कर लीजिए इसको इतना जाएगा विडियो देख रहे हैं और विडियो देख रहे हैं तो तो धन्य वाद देना बनता है क्योंकि हम मेहनत करके इसको बना रहे हैं और आप मेहनद करके देख रहे हैं और लाइक और शेर वेर भीएकर कर देंगे तो तो फिल की गहराईयों से धन्यवाद बिल जाएगा ठीक है चलिए फिलाल लाइक और शेर करिए चाहे न करिए तो आप यह करिएगा कि एक्जाम में कुश्चन कोई गलत न करिएगा और पे पावर कितना दिया गया है तो जो बच्चे नहीं पढ़ें भाई साब जाके लाग भी पढ़ सकते हैं यहां पर यहां पर टू की पावर में कितना है 3 upon log base 3x है इसको अगर लिखना चाहो टू की पावर में तो क्या लिखते हैं 1 upon 2 की पावर लिख सकता हूँ 6 इसको उपर अगर आप ले जाते हो तो पावर माइनस हो जाती है यह नहीं माइनस 6 ले सकता हूँ तो अगर मैं यह कुँट गलत नहीं होगा न तो की पावर 3 upon log base 3x बराबर होगा तो की पावर माइनस 6 पेस दोनों बराबर हैं घातां के नियम से हम क्या बोल सकते हैं कि log 3x की बाइलू बात करूं यह इधर जाए और यह इधर आ जाए तो हम उपले सकते हैं कि log base 3x बराबर होगा माइनस एक बटे दो यहां से दो तरीके हैं लगाने के अगर आपने हमारा question को लिया है तो मतलब आपने हमारी class ली है logarithm आप इसको बड़ी इसली आप क्या करेंगे 3 की पावर log अटाने के मतलब क्या होता है भाई साब तो यह तरीका है कि log इस तरीके से रहा होगा तभी log में ऐसा लिखा गया होगा और एक दूसरा जो तरीका है वो भी बता देते हैं आपको इस तरीके में क्या लिखेंगे कि log बेस फटी है, एकस है ठिक है बराबर हो जाएगा माइनस एक बटे-दो यहाँ लिखता हूँ लाओ 3 base 3 अगर ये 3-3 बरावर हो जाते हैं तो इसकी value कितनी आती है एक आती है इसको ऐसे ही लिख दिया हुए नहीं ये minus 1 बटे 2 अगर यहाँ पर है किसमें है आगे लिखा हुए तो ये किदर चला जागा इसकी power में चला जाएगा log base 3 x बरावर हो जाएगा log 3 की power minus 1 by 2 अब इस पूरे log से ये पूरा log हम क्या कर देते हैं cancel कर देते हैं तो जो x की value आती है यहाँ x की value क्या आती है 3 की power minus 1 बटे तो 3 जो यहाँ पर आई थी x की power 1 upon root 3 हो जाएगी यह नि 1 upon root 3 कहीं आ रहा है भी है जी विल्कुल पहले ही बैटे हुए है आगे की उठा लो हमें चलिए तो यानि की 49 नंबर स्वाल में आपका ace of questions सही होगा I hope आपको समझ में आया है अगर logarithm नहीं समझ में आ रहा है तो आप जाएए उस पर सवाल जो में नहीं कराएं वहीं आपके लिए इनफ हो जाएगा बट फिर भी rule और concept अगर आप देख लेंगे तो ज्यादा बहतर होगा ठीक है अगला question कहाँ रहा है वाई साब दो विंदू हो इतने और इतने के बीच की दूरी होगी चलिए यह coordinates दिए गए है आपको ठीक है जी सवाल है को जादा बहुत बड़ा lengthy सवाल नहीं है यह जीस आप कहा रहे है कि a sin theta comma a cos theta एक coordinates और a cos theta comma minus a sin theta इनकी जो value इनकी coordinates दिये गहीं यह गैरा है बीच की दूरी तो दो अगर coordinates आपको दिये गए है अगर माल नेजे कहीं पर x1 है मालेता हूं इसको में y1 मालेता हूं तो x2 मालेता हूं इसको y2 मालेता हूं अगर x1 x2 y2 d दिये गही है तो d का जो formula होता है under root x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का whole square तो नहीं आ रहा है आपको चलिए इसी में उठा के आप रख दीजे value को आपका answer आ जाएगा तो x2 की value क्या है x2 की value क्या है एक cos theta है minus x1 की value क्या है एक 9 theta है कि इसका whole square कर दीजिए और plus में क्या कर दीजिए आप y2 y2 क्या है आपका y2 आपको minus x1 theta है और minus y1 की value क्या है a cos theta है इसको आप solve कर लिजिए भी या इसका square हो का जहां रखेगा किसी को solve कर लिजिए आपका answer आ जाएगा ठीक है इसको solve अगर मैं करना चाहूं का whole square plus अगर इस दोनों minus को बाहर निकाला जाए तो यह इस square से plus हो जाते है इस square की बास नहीं आ रहा हूं मैं इन दोनों minus a common ले रहा हूं तो यहाँ पहो जाएगा a sin theta plus a cos theta और यह मैं square बाहर लिखना हूं अभी अब जब यह अगर आपने पढ़ा होगा दिखाता आंके नियम में जो मैंने पढ़ाया है a into b का square अगर है और अगर यह breakout आफ करिएगा आप तो a का भी square होता है और b का भी square होता है जबी बड़ा वाला breakout में हटाओंगा तो a का भी square होगा और इन सब का भी square होगा यहानि कि यहाँ पर एक value में लिख सकता हूं क्या है हाँपर a cos theta minus a sin theta का whole square होगा plus minus 1 का यहाँ पर square हो जाएगा तो यह plus ही हो जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा a sin theta plus a cos theta whole square यहाँ कि अब आपकी जो final value बन के आती हूं यह बनती है यहीं बच्चे confused होते हैं कि कि जो माइनस माइनस आ गया तो इसमें तो कोई formula ही नहीं लगेगा देखिए माइनस को बाहर निकाल लीजिए दोनों प्लस हो गए ठीक है यहाँ पर आता है a cos theta minus a sin theta का whole square और प्लस में आता है a sin theta plus a cos theta का whole square देखिए यहाँ अगर ध्यान से पढ़िएगा तो यह value यह value और यह value यह value बराबर है यहाँ पर यह इसको थोड़ा सा इधर उधर लिख दिया गया है लेकिन मैंने कहा a plus b और b plus a में कोई अंतर नहीं होता है तरहम भी नहीं मतलब इसको चेंज कर दीजेगा तो भी कोई अंतर नहीं होगा यह अगर यहाँ बात करें तो यह बन रहा है अगर इसको मालो x माल लेता हूं a cos theta को माल लेता हूं x और a sin theta को माल लेता हूं है y तो यह क्या बन रहा है x minus y का whole square और यह बन रहा है x plus y का whole square जब ऐसे समिकरण बनते हैं बच्चों तो धहां रखेगा इसकी value आती है इसकी value आती है 2 into x square plus y square ठीक है यह value आती है इनकी तो आई erase करता हूंने तो आप कुशन लगनी पायाएगा यहां तो आगया होगा यह मैने formula ही बताया था आपको formula हमेशा याद रखने आपको नहीं तो आप discussion में आगे ही नहीं बढ़ पायेंगे तो आपको याद रखने पढ़ेंगे अगर concept समझ के याद होते है तो अच्छी बात है नहीं concept समझ के याद होते है तो आप तो रट लीज़े ठीक है बट मैं आपको प्रिफर यह करूँ concept उनका समझ के याद रखे आप अब एक्स की वैलू इस मेरे दीजिए आप अंडर रोट में आप क्या कर दीजिए आपर तू है एक्स की वैलू क्या है आपका a cos theta है यानि a square cos square theta हो जाएगा plus a square sin square theta हो जाएगा आपका अब इनकी अगर लीज़े under root में तो a square भी common ले लीजिए तो जाएगा cos square theta plus sin square theta ठिक है इसकी value कितनी होती है एक होती है तो under root में क्या जाएगा 2a square अब देखिए यहाँ पर करणी के नियम से यहाँ मैं इसको तोड़ा black ले लगता हूँ इस वाली value का a square है तो किवल a ही बाहरा पाएगा तो यानि आप लिख सकते है under root 2 a या इसको ऐसे भी सकते है a under root 2 ठीक है चलिए यह आहाँ पर आ रहा है एक ही उपर under root नहीं लगा है क्यों इतने की उपर under root लगा हुआ है ठीक है ठीक है नहीं रहाँ आप यहाँ देखिए यह question को देखिए ठीक है तो आपका कौन से सही होगा इसमें से यह वाला सही होगा ठीक है डी वाला आई होप आपको यह समझ में आया होगा जो बताने का प्रयास कर रहा हूँ ठीक है चलिए आगे बढ़ते है 25 नमर पक्षण की नमर 42 क्या गहरा है बच्छों आपका दो संकू के आयतनों का अनुपात एक अनुपाते चार तथा उनके व्यास का अनुपात चार अनुपाते पांच हो तो उनकी उचाईयों का अनुपात क्या होगा आपके अच्छा सवाल है ठीक है पहले चीछ तो आपको यह पता हों कि चाहितन क्या होता है θα आइतन का fucking आइतन क्या होता है यह होता है ऐसाब एक ब्टा थीम आइर स्वाइर है जाहर तुस्ट ए ठाअब यह सहाब कहे रही है कि दो संकू के आइतन का अनुप्त की है तीक है निट पहले संकू पहले तो दोनों संकू के आयतन हमने निकाल लिए, अपने तरीके से माल लिए, निकाल के लिए, माल लिए, कह रहा है कि उनके व्यास का अनुपाद, यानि अगर इसको अनुपाद, इसका अव्यास D1 है इनका D2 है इनका अनुपात जो आ रहा है वो 4 अनुपात 5 है तो इसको दिसकता हूँ मैं क्या आरवन और आरटू का भी यो अनुपात होगा वो भी यही होगा त्यार पाते पांच क्यूं होगा क्यों कि D1 अपॉन डी टू बराबर होता है 2R1 upon 2R2 2 से 2 कट जाएगा ये value कितनी दी गई है आपकी 4 अनुपाते 5 ही तो दी गई है सेम होई होता है कि R1 upon R2 बरावल क्या हो जाएगा 4 बटे 5 ही होगा जान रखेगा अब ये सहाब कह रहे है कि आइतनों का अनुपात अनुपात मतलब क्या बटा कर दें इनको हम ये बटे में कितना आ रहा है एक अनुपाते 4 आ रहा है चलिए इनको solve कर लेते हैं हम भाई साब कि 1 बटा 3 पाई R1 स्क्वाईर H जो है बटे 1 बटा 3 पाई R2 स्क्वाईर H2 एक रहा है इसका यूज किया है ठीक है बटे में कर दिया है इसको अब हम ये देख रहे हैं बाई साब कि ये वैलू कितनी है एक बटा 4 है चलिए यहां हम लिसकते है R1 अपॉन R2 का होल स्क्वाईर लिसकता हूँ मैं लिसकता हूँ अब गुड़े H1 अपॉन H2 बराबर कितना आ रहा है एक बटे 4 आ रहा है आगे आ जाईए R1 बटे R2 की वैलू कितनी है 4 बटे 5 है कि नहीं है 4 बटे 5 यहां मने निकाली न 4 बटे 5 का स्क्वाईर हो जाएगा बड़े में हो जाएगा H1 बटे H2 बराबर 1 बटे 4 अब H1 बटे H2 की वैलू क्या आ जाएगे यहां पर 16 हो जाएगा यह 25 हो जाएगा यहां जाएगा यह पहले लिल देता हूँ एक इस्टे पॉल आ रहा लेता हूँ 16 बटे 20 बराबर 1 बटे 4 चैलिए इसको उधर ले जाएए तो H1, H2 की जो वैलू आ जाएगी हो जाएगी 25 बटे आँ क्या हो जाएगा 16 बटे 4 हो जाएगा 16 बटे 4 हो जाएगा यहनि H1 और H2 की जो अनुपात आएगा कितना आएगा 25 अनुपात दे 16 चो को अफसेट ठीक है अगर ना समझ में आया है तो पहले तादे रहा हूँ कि भई हमने पहले संकू का आएगा निकाल लिया हमने माना चलो त्रिज्या आ रहा है R1 है और आपका उचाही H1 है कोई बात नहीं दूसरे कभी हमने ऐसे ही निकाल लिया निकाल के लिया हमने मानी लिया ठीक है हमें यह बताए कि R1 अपान R2 व्यास का अनुपात कह रहा है तो वही सेम चीज़ होती है त्रिज्या का भी अनुपात ध्यान रखे का बच्चों ठीक है ऍपान के भाहए कि वह दूसरे कूशी को दूसरे के अनुपात कई करता वह content है कुछ बच्चों के वह ऐदा क्या मोथा रहे है पैतालीस आया कोई अनुज्छास आया है यह इवकुल यह आया वार आया है उसके बाद भाइत साइब 56 नहीं है 56 दो बार है और 49 चार बार मतलब होता है जो बहुत बार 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 चमक रहा है नहीं नहीं जाए नहीं जाए जो इस पूरे आपकी गड़ना दी गई इसमें चुपसे जाधा बार आया हो उसी को आपको लिख देना वह बहुल प्रक्याल से आपको थोड़ा सा गर दिमाग लगाएंगे इसमें तो आप आसानी से कर सकते हैं मतलब ये फीरी का नंबर मिलता है आप समय लेजी इसमें कि भी हमें नहीं आ रहा है तो इसको फड़ा और टाइम देते हैं तो आप पुछ रहा है कि यदि चीनी का मूले 15 प्रतिक गिरा है यह प्रतिक गिरा यह प्रतिक मैंने इसमें मार्क बना दिया ठीक है यदि मूले में 20 प्रतिक की व्रिद्धी करके पुना 20 प्रतिक की कमी कर दी जाए तो मूले में प्रतिक कमी या व्रिद्धी होगी यह प्रतिक का सवाल है यह मैंने इसी क्लास नहीं लिए और जल्दी मैं इसी क्लास भी लेने वाला हूँ क्योंकि प्रतिस्ट से भी सुषिन पूछ ले आते हैं कि भाई साब मूल में 20 प्रतिस्ट की ब्रिद्धी कर दीजिए तो 15 का 20% निकाल लीजिए भाई साब इन्होंने का कि 20% कल से जादम बेचेंगे तो 15 का 20% क्या हो जाएगा कर आप मैं ऐसे लिखूं 15 का 20 प्रतिस्ट पंद्रा का मतलब गुड़ा 20 बटे 100 कर दीजिएगा 25 पंचे 100 होता है 5 क्या ही 15 होता है यानि कितना आ गया तीन रुपया बाइस आप कह रहे हैं कि 3 रुपया हम बढ़ा देंगे अब चीनी का मूल ली कितना हो जाएगा कि इननी का मूल ले कि इतना हो जाएगा 15 पहले था और तीन बढ़ा दिया इन्होंने तो बोला विया अठार रुपया बेचेंगे अब बृद्धी के बाद ठीक है यार 20% बढ़ाया था आप कोई चीनी हमारा खरीद नहीं रहा था रुपय में ते काम को रो इसमें से फिर आप 20% कम कर दो यह 18 का 20 परतीश सर्ड टीक्या है चीनी का मून ले क्या था वाई था 20 परतीशत जो है कम कर दिया तैक है एकस का 28 का 20 परतीशत रहा है क्योंकि हमें देख रहे हैं वाई साब यह दी मून ले 20% का बृद्धी की हमने, जो 20 percent की बृद्धी के बाद में 20 पृतिशत, बृद्धी के बाद में हमारा चीनी का मूल ले क्या होगा? तो अठार रुपय कोई चीन ही नहीं खरीद रहा है इन्होंने कहा कि अठारा का 20% हम कम कर देंगे ठीक है तो पहले 20% तो निकालना पड़ेगा आपको ठीक है तो अठारा का 20% निकालेगे तो क्या आएगा 18 का मतलब बुड़ा 20% प्रस्यत की कमी कर दी जाती है इतना तो अठार रुपय बनाए अठार रुपय में से क्या कर रहा है आप तीन रुपया साट पैसा घठा दे रहें वाई साब चार आ जाएगा और यहां पर आजाएगा और यहां पर एक आजाएगा अब यह वेचे रहें भाई साब मूल में प्रतीशत कमी या व्रिधी होगी अब यह अगर यह चीज नहीं कहता कि मूल में कितनी कमी या व्रिधी हुई है तो भाई साब पहले यह पंदार रुपय में बेच रहे थे अब यह 14 रुपय चालिस पैस हम बेच रहे हैं तो इमलाके इनकी अगर हमें कमी बताओं त तिकंड़े साथ और यहां कि प्रतीशत में कितना होगा यानि 0.6 जह होगा उप्रतीशत में कितना होगा तो प्रतीशत निकालने के लिए बटे क्या करना पड़े जो पहला मूले आपको 15 रुपय वाला है गोळे तो कर दिजे हैं यहां रहे यहां पर पांती 15 हो जाएगा पांद दुनी 10 20 हो जाएगा तीन एक तीन तीन दुनी प्रतीशत कमी या व्रिद्धी होगी तो चार प्रतीशत की कमी होगी धान रखिएगा रुपए की कमी की बात करता है तो हम क्या कहते है या इतने 60 पैसे की वाईनि 0.6 पैसे की क्या होती उसको कमी होती लेकिन वो बात कर रहा है प्रतीशत की तो प्रतीशत की उसमे निकालते हैं जो हमारा base price रहता है 15 रुपय पे ठीक है यह आपका थोड़ा लॉंग कर जरूर लगा है इसका एक formula भी आता है लेकिन यह basic method आप याद रखेगा ठीक है formula हम जब कभी पढ़ाएंगे आपको तो इस पर भी हम बताएं कैसे निकल करके आता है ठीक है चले इसको erase कर देते हैं अलग erase करने जो तनी पुछला कि दो रेखा हो यह है और यह है कि बीच की दूरी है तो आपर माइनस या प्लस नहीं होता है एप्रोक्स में माइनस होता है ठीक है एप्रोक्स यानि c1 differentiate c2 और a square plus b square रहता है यह वाला formula होता है इसका याद रखेगा important है ठीक है कि कोई सवाल आपको समझ में नहीं आता है तो आप उसके लिए feel free है आप कमेंट बॉक्स भर सकते हैं बढ़ हाँ सवाल इससे रिलेटेट होना चीए ठीक है ठीक है ठीक हम जानते कि एक रेखा में अगर है तो दो फार्मले इसके लिए सकते हैं एक तो त्रिबुच का छे त्रफल लग सकता है बराबर जीरो होता है इसका फार्मूला होता है एक बटे दो x1 y2 minus y3 plus x2 y3 minus y1 plus x3 y1 minus y2 ये बराबर जीरो आता है तो इस पे आप value रखकर के ले सकते हैं आप पूछेंगे x1 y1 वह कौन सा है ये x1 है ये y1 है ये x2 है ये y2 है ये x3 है ये y3 है इस पे रखके आप value को निकाल सकते हैं नहीं तो दूसरा जब इस पे दो सवाल आ गए है इस question में इस पे पर बठीक है दूसरा में आपको दाता हूँ कि इसे गरवान लिजी ये संदेखिये हैं कोई रेखा है ऐसे अगर वो संदेखिये ह अगर ये संदेखिये हैं तो जहां का जो पर इस रेखा की जो प्रवरता आएगी धरान आएगी वो सेम इस रेखा की प्रवरता की बराबर होगी इसका y2-y1 upon x2-x1 इसी पर उठाके लगा देखिये यहां पर क्या हो जाएगा इन दोनों के लिए इन दोनों की प्रवरता कर में निकालों तो क्या हो जाएगा वैलों मकि लिए या जाएगा य्नD Y-0 हो जाएगा यह एकस्टूं हो जाएगा यह एकस्त भॉल हो जाएगा यह एकस्वन हो जाएगा छैंगी 0-1-1-1-1-1-6 घाए मस वाइですね कि आ हाज एक अप्ट कि जो ऐन रहेगी मैंने हुझाय प्रिखस यह क्जिए 1-why 1-0 Anda energ मैंने कहा अगर संदेफिए है ये लिखा गया है अगर रोटा गये एम-वन बराबर होता है M2 के, M1 की value कितनी आई है आपकी, minus y upon x जो होगा यह बराबर होगा किसके, 1 minus y के, इसको solve कर लिए आप, आपकी value आजाएगा, यहाँ पर यह गुड़ा हो जाएगा, minus y बराबर हो जाएगा, x minus xy, directly गुड़ा कर दिया है मैंने, इसमे भी गुड़ा होगा और इसमे भी minus y होगा, इसको इधर ले आओ, और इसको इधर ले जाओ, क्योंकि यह प्लस हो जाएगा, और यह भी उदर जाएगा, ठीक है, बराबर के, इस तरफ ले आदे तो, x plus y बराबर क्या हो जाएगा, x y हो जाएगा, यहाँ पर यह समे करन कहीं बन रहा है, x plus y बराबर x y, जी बिल्कुल बन रहा है, पहला यह भाला बन रहा है, ठीक है, मेरे हिसाब से से कोई डाउट नहीं होना चाहिए, इससे भी लगाएंगे, यह इस वाले फॉर्मले से न, अब भी आपका एंसर आएगा, निक्षित है तो दो तरीके इसकी लगाने के हैं, जहां रखिएगा इसको आप, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते है, 43 नुमर कुछिन क्या कहा है, उसके पहले मैं स्क्षिवाई रेस कर देता हूं, इससे वीडियो काफी लंबी खिट चुकी होगी, बट जो अभी तक बने हुए भाई सच्छा ऐसी चीज़ है कि आप इसमें माली जी बहुत कुछ आपको पता है, अगर फिर भी आप इसमें थोड़ा बहुत समय देते हैं, तो आप कुछ न कुछ न कुछ नौले जरूर गेन होती है, कुछ नया जरूर सीखने को मिलता है, आप कितने भी पढ़के रखो, हम भ यह थोड़ा दुसरा कलर ले लो उसे, थोड़ा आप कोई भी अलग दिखेगा, तो आप कुछ दूसरा कलर ले डेते हैं, यह वालग लेका हूँ, थहा लेता हूं, साइन फ़ूरा सहलका दिखेगा, यह वालग कलर पहुण साल ले लिए जाए सिंग से, यह ब्लू लेते है क्या रवाई साँप साइन 15 दिगरी माइन प्लस कॉस एकसो पांच तिगरी अब इसमें होगा क्या तिगरी प्लस फटक्ट पांच फो पांच फो चैए लिए अब साइन 15 दिगरी प्लस पॉस्ट नब्वे प्लस फंद्रा की वैलू क्या आती है अगर मैं आपको बताऊं तो भाई साब ये कॉस्ट जो है ये नब्वे होता है यहां तक यहां पर गुज रहे है जिब आप 180 वाले में जाएंगे तो क्या हो जाएगा ये आपको क्या हो जाएगा बाई साब माइनस म रखनी घा ये वैलू किस में आजाएगी माइनस कहाँ पर यहां पर ये वैलू किसमें हूं माइनस साइन सा इनकी स्क साइन भंद्रा में सेCKraimatra घटाएंगे तो जीरू आएगा या आपको इंसर हो गया कुछ है क्या करता है है साइन पंद्रा का मान कामान係 यपकर जाते है तो वहीं वह गद्दी भी कर देटे एक है इसको थोड़ा साइन 15 का माँ निकाले और इसको मिलते हैं से कर दते हैं तुझे इस पिशिशन की जरूरत ही नहीं इतना लंबा चड़ा लगाने की उसको क्यों लगाए तो हमारा इंसर आगया जीटो गे बढ़ते हैं चलिए यह हमारा अखरी पेज है 50 नंबर आपको कुश्चन हो गए इसमें इसके बाद में हम आपके जो फिसिस के में स्टेक कुश्चन रहेंगे उनको आपको सॉल्व करके देंगे चैनल को कर सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई साब सब्सक्राइब कर लो और बैल आइकान भी दबा दो आखी में मोटीव यह है कि यह वीडियो जो है पच्चों तक पहुंचनी चाहिए जहां तोड़ा सच्छा का अभाव है जहां वो क्वाल्टी एज्यूकेशन नहीं म आइतन 481 सेंटिमेटर की हुए तो इसका वक्रपिष्ट का शेत्रफल होगा ठीक है चले आपको जहां रफना है कि गोले का आइतन गोले का मैंस्पेसन के सवाल है गोले का आइतन कितना दिया गया है यह भाई साब दिया गया है 4851 गोले का आइतन का फॉर्मूला क्या होता है अगर मैं बात करूं तो यह होता है चार बटे तीन पाई आर क्यूब बराबर 4851 होता है अब यहां पर आपसॉल्ब करिये इसको यहां से आर क्यूब निकल सकती है क्योंकि और कोई ऐसी वैलू नहीं है जो इसके साथ लगी हो कि वही उसको भी साथ में निकालना है तो आर अकीले है तो सब को उधर भी दीजिए फटा फट से आर क्यूब बराबर क्या जाएगा 4851 गुडे जो भाग वे हो उधर गुडे में हो जाएंगे तीन गुडे साथ हो जाएगा पटे में क्या आएगा आपको भाई साब चार गुडे 22 आएगा 11 से कटेगा तो मैं जबहा आएगा तो ज़्यारइध से कटने का नियम क्या होता है गया चार और इसके अल्तरनेटव पांच चार पांच नह अउत और 8 एक नौ दोनों आपस में क्या साथ चाहे थालिस आ गया है उल्क फिए पुड़े तीन आ गया गोवे से दर तॉ रहे है तो कि न्युक्ती है क्या सब्सक्राइब ऑए तौ एँ क्या तीन वात पड़ा सब्सक्राहे इसे तीन सब्सक्राहे है इसका पूरा जोड तीन से कट रहा थो टीन से कट जाएगा थेन तो टीन कर जाएगा तीन कर गाया तो क्या जाएगा यह तीन गुड़े तीन गुड़े साथ पहले से था अब देखिए यहां पर क्यूब रहेगा अब जिसका तीन जोड़ा बनेगा वह बाहरा जाएगा देखिए यहना कि एक साथ बाहर ऊपर ऑगया और दो बाहर की यहीं गहिंट आप 20 बटे 2 आगई आज की बहलु कितनी आगई 21 बटे 2 अब इसको ऐसे लिचकते हैं अगर काटेंगे तो 10.5 आएगा अगर काटेंगे तो 10.5 आएगा 10.5 आप चाहें लिखें चाहें आप लिखें कितना 21 बटे 2 लिखें दोनों आपके लिए suitable है आर बराबर के लिखते हैं आप 21 बटे दो भी लिख सकते हैं लेकिन यहीं पर आपका question खतम नहीं होता है यह पूछ रहा है बाई साहब कि इसका वक्रप्रिष्ट का छेत्रफल क्या होगा तो गोले की वक्रप्रिष्ट का छेत्रफल का फार्मूला क्या होता है बाई साहब य गोले की गवात करफ प्रिष्ट का छे ट्रफल बराबर फॉर्मूला होता है 4 पाई आर स्क्वायर चलिए 4 गुड़े 22 बटे 7 गुड़े नहां पर क्या लिए दीजिए आप आर की वैलू कितनी है दो बार लिखनी है तो 21 बटे दो गुड़े 21 बटे दो लिखे ज्यादा बेटर रहेगा न विसाथ तरीक 21 कर जाएगा तो दूनी चार से चार कैंसिल हो गया तो आपका एंसर कितना आ जाएगा वाईज़ा 21 बटे दो गुड़े की रिसेट कर लिखे तो बाइस तियाँ कितना होगा चाचाट होगा यह आद में लगेगी उच्छे दूनी बारा बारा उच्छे ठारा अंसी लेक दूनी बारा रह रेक तेरा सब्सक्राइब करने में गलती हो जाती है तो हम दूसरा इंसर्टिक करके आ जाते हैं तो व्रई अपने अगला कुश्छन है इसको रहा है रहे रहे होगा है प्रिशन नम्बर क्या आप का है ता है चाच कर रहे हैं यह दि घंका संपूर्ड प्रिष्ट का शेत्र फल घंका संपूर्ड प्रिष्ट यह कितना दिया है वाई सब आपका 384 cm2 बाई सब संपूर्ण फिच्ट की छेत्रफल का फार्मुला क्या होता है यह गुड़े बुजा का स्पार होता है मेरे ख्याल से मेरे ख्याल से नहीं होता ही है 348 मेंसुरेशन दिए फार्मुले याद रखिये बस आप अब मुझा का स्पार बराबर क्या हो जाएगा 348 बटेचे कर दीजिए ते सरक 36 हो जाएगा 2 बचे का 624 आया यह बराबर क्या हो जाएगी अब जब मुझा निकल करके आ गई तो आपको बताना क्या है घं का आयतन क्या होगा घं का आयतन सबानसफर्मूहम।र्ड के वागत इसकी क्या होता है ही फार्म आठसय आपंसनुबार ही आता है किई इए आपका कतना हो जाएगा कि सैंटमिटर क्याएगा यहाद म이식 यहाँ गलती होती होता है आपको यहां पर यह भुजा का क्यूब है, यानि कि एक तरीके से यह 8 cm का क्यूब हो रहा है, यहां पर यह जो answer आएगा न, वो आप 512 cm क्यूब लिखेंगे दहां रखिएगा, कभी कभी यह दो कुछ answer दिया होगा, यहां लिखा होगा 512 cm2, अब बच्चे क्या करते हैं, ध्यहां यहां पर क्यूब में ही वाले पर पर एक सबढ़े नहीं आए बट आते हैं कुशन पूशे भी जाते हैं अब अब पचास नंबर क्या रहा है वाइट सा बापका इस पर दूसरे करफ लगा देते हैं ताकि और अच्या लगे डास नंबर क्या कहा रहा है आपका। कि लॉग बी लॉग आ लोग फी लॉग यह आपका है। यह मैंने आपको बताया भी हुआ है। इसके एक साठ वीडियो पढ़ी हुए है मेरी ठीक है इसमें क्या करते हैं अगर माल लीजिए एक फॉर्मला लगाते हैं लॉग का अगर लॉग यहां पर x है यहां पर y है तो यह x उपर है y नीचे है न बेस y है अलाकि इसको पढ़ते हैं log base y x इसको लिख सकते हैं आप log x upon log y और इसका बेस जो कुछ नहीं माना गया तो वह माना लिख नहीं हो गया कुछ भी माना सकते हैं ठीक है इसको ऐसे लिख तो हमें log a upon log b गुड़े log b upon log c गुड़े log c upon log a अभी एसे a cancel b से b cancel c से c cancel एक आती है इसको मैंने वीडियो बनाई है और important question मैंने इसको solve करवाए है जिन बच्चों ने इसको solve नहीं किया है जाके log इरदब के class ले सकते हैं online वीडियो पढ़े हुए उस पर लिख आपका यह एक नंबर सही होगा तो यहाँ पर हमने आपके 50 solution करा दिये हैं ठीक है तो I hope आपको यह सारे समझ में आया होंगे वीडियो अच्छी लगी हो तो like कर सकते हैं share भी कर सकते हैं बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जाए इंजय भारत थैंक यू थैंक यू हमें इतना जहीलने के लिए ठीक है